Hello दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Harender Yadav और आप देख रहे हैं मेरा channel math with Harender Yadav. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Roman numerals from one to ten thousand. दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कैसे रोमन नंबर्स बने और कैसे हम एक नंबर को कन्वर्ट कर सकते हैं रोमन नंबर के अंदर, कैसे हम रोमन नंबर्स को बना सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हमें कुछ नंबर्स के सिंबल्स पता होने चाहिए। जैसे वन को हम कैसे लिखते हैं, वन को हम ऐसे लिखते हैं। उसके बाद हमें पता होना चाहिए फाइव को, फाइव को हम कैसे लिखते हैं, वी से लिखते हैं। उसके बाद में टेन को हम कैसे लिखते हैं, उसको लिखते हैं हम एक्स से। उसके बाद आता है सीधा फिफ्टी, फिफ्टी को हम लिखते हैं एल से। और उसके बाद आता है सीधा हंड्रेड, और हंड्रेड को हम लिखते हैं सी से। उसके बाद आएगा फाइव हंड्रेड, और फाइव हंड्रेड को हम लिखते हैं एम से, सॉरी डी से। उसके बाद आता है सीधा थाउजेंड, और थाउजेंड को हम लिखते हैं एम से। उसके बाद आता है फाइव थाउजेंड, और फाइव थाउजेंड को हम लिखते हैं वी डैश से। उसके बाद आता है टेन थाउजेंड, और टेन थाउजेंड को हम लिखते हैं एक्स डैश से, ऐसे। तो दोस्तों ये नंबर्स हमें पता होना चाहिए इन नंबर्स को बनाने के लिए। सभी नंबर्स को बनाने के लिए ये नंबर हमारे याद होने चाहिए कि इनके सिंबल क्या होते हैं, उनके बारे में हमें पहले ही पता होना चाहिए। यदि ये नंबर्स हमें पहले ही पता हैं तो हम बाकी नंबर्स को इजीली बना पाएंगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसे इन नंबर्स को हम बना सकते हैं आगे। तो इनके लिए कुछ रूल्स होते हैं दोस्तों, उन रूल्स को जानना बहुत ही जरूरी है इन नंबर्स को बनाने के लिए। तो सबसे पहले पहला रूल देख लेते हैं। कोई भी जो नंबर है, कोई भी या सिंबल है, यहाँ पे जो सिंबल हमें दिखाई दे रहे हैं, वन का सिंबल है ये आई बोल सकते हैं इसको, या फिर वन बोल सकते हैं। फाइव का सिंबल है वी, और टेन का सिंबल एक्स है, फिफ्टी का सिंबल एल है, हंड्रेड का सिंबल सी है, फाइव हंड्रेड का सिंबल डी है, थाउजेंड का सिंबल एम है, फाइव थाउजेंड का सिंबल वी डैश है, जबकि टेन थाउजेंड का सिंबल एक्स डैश है। तो देखिए दोस्तों, ये जो सिंबल है ये तीन से ज्यादा बार रिपीट नहीं हो सकते। पहला जो रूल है वो ये है कि कोई भी जो सिंबल है वो कंटिन्यूअसली तीन बार रिपीट हो सकता है, उसके बाद में रिपीट नहीं हो सकता, यानी कि लगातार वो तीन बार ही आ सकता है। उसके बाद यदि वो आ गया कंटिन्यू करके फोर्थ नंबर पे यदि वो आता है तो वो गलत हो जाएगा, उसको हम नहीं यूज कर सकते। ये है फर्स्ट रूल। उसके बाद देखिए दोस्तों दूसरा रूल क्या कहता है मान लीजिए हमने लिख दिया x और x के साइड में इधर, यदि लेफ़्ट साइड में हम कोई नंबर लिखते, कोई सिंबल लिखते हैं, उसका मतलब ये हुआ कि हम उसको माइनस कर रहे हैं उसके अंदर से। और यदि हम उसके राइट साइड में कोई नंबर लिखते, कोई सिंबल लिखते हैं तो उसका मतलब ये हुआ कि हम उसके अंदर वो ऐड कर रहे हैं, यानी प्लस कर रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, अब इसको समझते हैं, इनके रूल्स को समझते हैं। देखिए, सबसे पहले हम वन को लिखेंगे कैसे? वन को हम लिखेंगे आई से, ऐसे लिखेंगे वन, ये हो गया वन का सिंबल। उसके बाद देखिए टू का सिंबल क्या बन जाएगा? हम दो बार वन को यूज़ कर लेंगे, वन प्लस वन क्या बन जाएगा? टू बन जाएगा। उसके बाद देखिए थ्री के लिए हम क्या करेंगे? तीन बार इस सिंबल को यूज़ करेंगे तो थ्री बन जाएगा। उसके बाद फोर के लिए जाएँगे तो देखिए चार बार एक सिंबल को हम यूज़ नहीं कर सकते कंटिन्यू, इसलिए हम क्या करेंगे, हमें फाइव का पता होना चाहिए। यदि हमें फाइव का पता है और फाइव का क्या होता है, वी, ये होता है फाइव का, तो हम क्या करेंगे, देखिए रूल नंबर टू लगाएँगे हम यहाँ पे। अब यहाँ पे फोर का जानने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव लिखेंगे और उसमें से वन माइनस कर देंगे, यानी कि लेफ़्ट साइड में हम वन लगा देंगे तो वन माइनस हो गया, यानी कि फोर बन गया, यहाँ से फोर बन गया। अब देखिए रूल नंबर थ्री देखिए, सिक्स बनाने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव तो हमें पता है, उसके आगे हम वन लगा देंगे, यानी कि ये बन गया सिक्स के इक्वल, यानी कि थर्ड रूल भी हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। तो अब देखिए दोस्तों, हम किसी भी सिंबल को, सॉरी, हम किसी भी नंबर का रोमन नंबर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी नंबर को। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम करते हैं 68 का। देखिए 68 को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे वो देख लेते हैं। 68 को हम लिख सकते हैं कैसे, 60 प्लस में 8। देखिए इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म के अंदर इसको कन्वर्ट करेंगे पहले। इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म होगी 60 प्लस में 8 के इक्वल। तो यहाँ पे देखिए 60 को हम कैसे लिख सकते हैं, 60 के लिए हमें पता होना चाहिए किसका, 50 का, और 50 का क्या होता है, एल, हमने लिख दिया। अब उसके अंदर हम क्या कर देंगे, 10 ऐड कर देंगे ताकि 60 बन जाए। तो 10 के लिए क्या सिंबल होता है, एक्स, तो ये क्या कितना बन गया, 50 प्लस 10 60 बन गया। अब क्या करेंगे, 8 का हम लिख देंगे, तो 8 के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, 5 का। 5 का क्या होता है, वी, हमने लिखा वी, तो अब ये कितना बन गया, अब ये बन गया 65, लेकिन हमें चाहिए 68, तो 8 के लिए अब क्या करेंगे, 5 तो बन गया, फिर हम 1 ऐड करेंगे यानी कि 6 बन गया, फिर 1 ऐड करेंगे 7 बन गया, और फिर 1 ऐड करेंगे 8 बन गया, यानी कि ये वैल्यू बन चुकी है 68 के इक्वल। ये रोमन नंबर हो चुका है 68, तो ये यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए दूसरा नंबर लेके चलते हैं हम, कोई दूसरा नंबर उठाते हैं, जैसे 99 हो गया। अब देखिए 99 का हम कैसे बनाएँगे, इस 99 के लिए देखिए हम ऐसे नहीं कर सकते कि हम करेंगे सी हंड्रेड लिखेंगे उसमें से वन माइनस करेंगे, नहीं हो सकता ऐसा। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सबसे पहले हम इसका एक्सपेंडेड फॉर्म, इसको एक्सपेंडेड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो ये 90 प्लस में नाइन के अंदर आता है तो हमें 90 बनाना ज़रूरी है। हम 90 बना करके फिर 9 उसमें ऐड करेंगे, ना कि हम 100 में से 1 माइनस कर देंगे, नहीं तो वो तो गलत हो जाएगा। देखिए हम 90 बनाएँगे सबसे पहले तो 90 बनाने के लिए क्या चाहिए हमें? सबसे पहले हमें पता नहीं चाहिए 100 का तो 100 कितना होता है? 100 होता है सी सी होता है 100 उसमें से हम 10 माइनस कर देंगे तो x लगा देंगे यहाँ पे लेफ़्ट साइड में, यानी कि माइनस हो गया, बन गया कितना? 90 अब 90 जब बन गया तो हमें चाहिए अब 9 की वैल्यू। 9 कैसे बनेगा? 9 के लिए हमें 10 का पता होना चाहिए, 10 लिख देंगे हम, कितना बन गया? 10। अब इसमें से 1 माइनस कर देंगे तो क्या बन जाएगा? 9 बन जाएगा, यानी कि ये वैल्यू हो गई कितनी? 99 के इक्वल। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये हो गया 99 रोमन नंबर के अंदर। अब देखिए तीसरा नंबर हम उठाते हैं 187, इसको हम कैसे बनाएँगे देख लेते हैं। देखिए इसको हम एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करें तो क्या बनेगा? 100 प्लस 80 प्लस 7, ये बन गया। अब देखिए सबसे पहले हम बनाएँगे 100 का, तो 100 का क्या होता है? सी बन गया। उसके बाद 80 का बनाएँगे, 80 के 80 के लिए क्या करेंगे? पहले 50 का, तो 50 का क्या होता है? एल लिख दिया। उसके बाद हम 60 बनाएँगे तो एक्स ऐड कर देंगे, यानी कि 60 10 ऐड करते हैं 60 बन गया। अब 10 और ऐड करेंगे तो कितना बन गया? 70, और फिर 10 ऐड करेंगे तो कितना बन गया? 80 बन गया। अब एक और बार ऐड नहीं कर सकते, वो गलत हो जाएगा। अब देखिए 80 तो बन चुका है हमारा, 180 तो बन चुका। अब 7 चाहिए, 7 के लिए क्या करेंगे? 5 5 ऐड करेंगे, फिर 6, फिर 7, तो ये बन गया हमारा 187 के इक्वल। अब देख लीजिए अगला बना लेते हैं हम कितना, 345 का बनाते हैं। तो देखिए कैसे बनेगा। सबसे पहले हमें चाहिए 300, कैसे बनाएँगे? सी को तीन बार रिपीट कर देंगे, C 100 plus hundred two hundred plus hundred three hundred, three hundred हो गया। उसके बाद देखिए, देखिए मैं इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में करके फिर बताता हूं आपको। देखिए 300 हो गया, प्लस में 40 और प्लस में 5, ये बनेंगे। तो यहां से पहले हम 300 बनाएंगे तो 300 मैंने बना दिया। उसके बाद हम 40 बनाएंगे तो 40 के लिए क्या करेंगे, पहले हमें 50 लिखेंगे, उसमें से 10 माइनस कर देंगे तो 40 बन जाएगा। तो 50 के लिए क्या होता है? एल, और एल में से क्या कर देंगे? 10 माइनस 40 हो गया। अब क्या चाहिए? 5, तो 5 का वी होता है, बन गया ना, ये बन गया 345 का बन गया। अब अगले नंबर देख लेते हैं, एक और नंबर देखते हैं, 600 कितना, 689 का, 689 का देखते हैं। तो यहां से क्या बनेगा देखिए, इसको हम लिखे हैं एक्सपेंडेड फॉर्म में, तो 600 फिर प्लस में 80 और फिर प्लस में 9। तो यहां से सबसे पहले हम बनाएंगे 600 का। क्या बनेगा 600 का? पहले 500 का हमें पता है कितना होता है, डी, तो लिखेंगे 500, फिर उसमें क्या कर देंगे, 100 ऐड कर देंगे तो 600 बन जाएगा। तो 100 का कितना होता है, सी, तो डी बनेगा, फिर सी बनेगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद हमें चाहिए 80, तो 80 बनाने के लिए क्या करें, 50, तो एल होता है 50, उसके बाद 10 ऐड करेंगे 60, फिर 10 ऐड करेंगे 70 और फिर 10 ऐड करेंगे एट्टी। अब नाइन चाहिए, नाइन के लिए क्या होता है, पहले टेन लिखते हैं और वन माइनस कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे कंटिन्यू एक्स थोड़ी आया चार बार, नहीं आया, एक बार बीच में क्या आ गया, आई आ गया, इसलिए यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं, ये बन सकता है और ये इसका आंसर हो गया। यानी कि 689 की वैल्यू क्या होगी, D C L X X X one X के इक्वल, ये हमारा आंसर होगा। उसके बाद देखिए एक और नंबर हम बनाते हैं, यहाँ पे हम बनाते हैं three thousand eight hundred sixty nine की वैल्यू। तो देखिए कैसे बनाएंगे इसको, सबसे पहले इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में करते हैं तो थ्री थाउजेंड, पहले थ्री थाउजेंड बनाना होगा, फिर उसके बाद एट हंड्रेड बनाना होगा, उसके बाद हमें सिक्सटी बनाना होगा और फिर हमें नाइन बनाना, ये बनाने। तो देखिए सबसे पहले थ्री थाउजेंड बनाते हैं। थ्री थाउजेंड कैसे बनेगा, उसके लिए हमें थाउजेंड का पता होना चाहिए। थाउजेंड कितना होता है, एम, तो एम लिखेंगे। उसके बाद में एम तो हो गया थाउजेंड, हमें चाहिए थ्री थाउजेंड, तो थ्री बार रिपीट कर देंगे, तीन बार रिपीट कर सकते हैं, तो ये हो गया थ्री थाउजेंड। अब चाहिए एट हंड्रेड, तो एट हंड्रेड के लिए क्या होता है, फाइव हंड्रेड पता होना चाहिए, तो फाइव हंड्रेड के लिए क्या होता है, डी, तो डी लिखेंगे। अब हमें चाहिए एट हंड्रेड, तो क्या करेंगे, फाइव हंड्रेड तो हो गया, अब सिक्स हंड्रेड सी ऐड करते ही सिक्स हंड्रेड, फिर सेवन हंड्रेड, फिर एट हंड्रेड हो गया। अब सिक्सटी चाहिए, तो सिक्सटी के लिए क्या करेंगे, फिफ्टी और फिर टेन ऐड कर देंगे, सिक्सटी, और अब चाहिए क्या, नाइन, तो नाइन के लिए क्या, एक्स, और उसमें से वन माइनस कर देंगे तो बन जाएगा नाइन, यानी कि इसकी वैल्यू ये हो जाएगी। ये होगा रोमन नंबर के अंदर। अब देखिए एक और नंबर देख लेते हैं, five thousand eight hundred ninety two, इसको देख लेते हैं ये कैसे बनेगा। अब देखिए इसको हम पहले एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं तो कितना बनेगा, फाइव थाउजेंड लिख दिया, फिर प्लस में कितना बनेगा, एट हंड्रेड, फिर बनेगा नाइन्टी और फिर बनेगा टू। तो इसको ऐसे कैसे हम बना लेंगे, पहले फाइव थाउजेंड बनाएंगे, फाइव थाउजेंड का सिंबल हमें पता है क्या होता है, we dash. उसके बाद में एट हंड्रेड, तो एट हंड्रेड के लिए फाइव हंड्रेड पता होना चाहिए, फाइव हंड्रेड होता है डी। अब इसमें क्या कर देंगे, hundred plus hundred plus hundred, तो C plus C plus C कितना हो गया, ये हो गया एट हंड्रेड। अब नाइन्टी चाहिए, तो नाइन्टी के लिए क्या करेंगे, सी हंड्रेड हो गया और उसमें से टेन माइनस कर देंगे तो कितना बन गया, नाइन्टी। अब देखिए टू और चाहिए, तो टू के लिए क्या होता है, वन एंड वन, टू हो गया। अब ये हमारा आंसर हो गया, ये रोमन नंबर के अंदर कन्वर्ट हो गया। चलिए एक और नंबर देखते हैं, हम कर लेते हैं ten thousand, ten thousand, eighty two, ten thousand eighty two, eighty two, sorry ten thousand eight hundred two, ये कर लेते हैं। तो देखिए ये कैसे बनेगा, इसको हम एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करें तो टेन थाउजेंड हो गया, टेन थाउजेंड प्लस में एट हंड्रेड एट हंड्रेड हो गया, प्लस में टू ये आएगा। तो इसको हम ऐसे कैसे बना लेंगे? टेन थाउज़ेंड का हमें पता है क्या होता है, एक्स डैश बन गया। उसके बाद 800 चाहिए तो 800 के लिए पहले तो 500 डी हो गया, फिर सी सी एंड सी बन गया 800, अब 2 यानी कि 1 एंड 1 ये बन गया। देखिए ये रोमन नंबर के अंदर इजिली बन रहा है। देखिए सभी नंबर्स का हम बना सकते हैं इजिली यदि ये नंबर्स हमें पता है तो। वन का, फाइव का, टेन का, फिफ्टी का, हंड्रेड का, फाइव हंड्रेड का, टेन सॉरी थाउजेंड का, फाइव थाउजेंड का, टेन थाउजेंड का, यदि इतनों का पता है तो हम सभी नंबर्स का इजिली बना पाएंगे टेन थाउजेंड तक ये बना पाएंगे, जबकि टेन थाउजेंड से ऊपर तक हम बना पाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आप लोगों के समझ में आया होगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें, और जो नए व्यूवर्स हैं पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर और एक इंटरेस्टेड वीडियो लेकर के, तब तक के लिए thank you and take care दोस्तों।